प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ओ को ओ kab padhte hai। O को ओ kab padhte hai। ओ को ओ पढ़ने का पहला नियम इससे पहली वीडियो में आपको बताया गया था। आज की इस वीडियो में हम दूसरे नियम की चर्चा करेंगे। ओ को ओ पढ़ने के दो नियम थे। पहला नियम हमने इससे पहली वाली वीडियो में समझ लिया था। आज हम दूसरे नियम पर चर्चा करेंगे। यह नियम बहुत ही आसान है, देखिए और समझते हैं। यदि किसी यदि किसी शब्द के अंत में ओ हो, यदि किसी शब्द के अंत में ओ हो तो वहाँ पर ओ को ओ पढ़ा जाता है। जैसे यहाँ पर आपके सामने है, देखिए आपके सामने है मैंगो, मैंगो। यहाँ पर इस वाले ग में ओ का उच्चारण हो रहा है। ठीक उसी प्रकार यहाँ पर है जी रो, इस वाले रो में ओ का उच्चारण हो रहा है। इसकी परिभाषा थी यदि यदि किसी शब्द के अंत में ओ होगा तो उसका उच्चारण ओ होगा। यह आपको समझ आ चुका होगा। अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, किसी शब्द के अंत में ओ हो तो ओ को ओ पढ़ा जाता है। उदाहरण के लिए यहाँ पर लिखा है M A N G O, शब्द के अंत में ओ है तो इसका उच्चारण ओ किया जाएगा। तब इस शब्द का संपूर्ण उच्चारण होगा मैंगो। ठीक उसी प्रकार यहाँ पर लिखा है जीरो, शब्द के अंत में ओ है, इसी कारण यहाँ पर इस ओ का उच्चारण ओ हो रहा है, तब इसका संपूर्ण उच्चारण होता है जीरो। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.